Hey guys welcome back to my channel Sur Designing और आज मैं आपके लिए फिर से एक इंटरेस्टिंग सा ब्लाउज़ लेके आई हूँ, जिसमें मैंने बैक और फ्रंट बहुत ही सिंपल बनाया है। फ्रंट में मैंने बेल्ट लगाया बट इसका इंटरेस्टिंग पार्ट जो है वो ये है shirt collar. आज मेन फोकस मेरा shirt collar पे रहेगा कि आप किस तरीके से किसी भी ब्लाउज़ में या कुर्ती में shirt collar बहुत ही ईजी तरीके से बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो आइए मैं आपको बताती हूँ इसकी कटिंग और ड्राफ्टिंग। उसके पहले एक बार आप इसका लुक देख लीजिए कि कितना प्रिटी लग रहा है ये ब्लाउज़, ये कॉलर। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि आपको अगर कुछ भी डाउट है कॉलर से रिलेटेड तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और इसको वेयरिंग करने का बहुत सिंपल सा फार्मूला, लाइक आप ऐसे इसको वेयर कर सकते हैं। और ये बहुत से लोगों की डिमांड थी कि मैं बताऊं कि ये कैसे बनी हुई है मेरी कॉलर, और मैंने इसे एडिशनल वेयर करा है। सो आप गाउन वगैरह पे भी पहनेंगे तो आप देख सकते हैं कि सिंपल साड़ी पे बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक आ रहा है। तो आइए कटिंग स्टार्ट करते हैं।
पर मैंने जामा का फैब्रिक लिया है जो कि 80 पॉइंट है और यहाँ पर मैंने अस्तर भी लगभग 80 पॉइंट ही लिया हुआ है। और कॉलर के लिए मैंने एडिशनल कपड़ा लिया था, मेरी इजीली इसमें से भी कॉलर निकल जाती, पर मैंने एडिशनल लिया है कपड़ा। अब यहाँ पर मैं अलग से बना रही हूँ, इसलिए मेरे पास कोई कुर्ती का मेज़रमेंट नहीं है, अदरवाइज़ मैं कुर्ती से मेज़र करना होता है। तो इस तरीके से इसको थोड़ा सा टाइट नापना है हमें। आप लूज़ भी नापेंगे तो चलेगा, बट थोड़ा सा टाइट रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। साढ़े बारह आ रही है मेरी, तो ये मैंने इस तरीके से इसको मेज़र कर लिया है। अब मेरी जो कॉलर है ये कुछ इस तरीके से बनी हुई है, दो है कॉलर, एक चौड़ी वाली और एक सकड़ी वाली। तो मैं आपको दोनों बनाना बताऊँगी। और सबसे मेन चीज़, आपको मैं जो मार्केट में रेडीमेड वाली कॉलर आती है उससे भी बनाना बताऊँगी, और नॉर्मल अगर आपके पास ये दोनों ये कॉलर नहीं है तो आपको कैसे नई कॉलर बनानी है कैनवास पे, वो भी मैं आपको बताऊंगी। और बहुत कम मेज़रमेंट से बनाऊंगी, बहुत ही इजी वे में आपको बताऊंगी। और आपको किसी ब्लाउज़ में अगर सिंपल एक भी कॉलर लगानी तो आप लगा सकते, दोनों लगाना चाहे तो आप दोनों भी लगा सकते हैं। तो आइए इसकी कटिंग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें अपने कैनवास पर मेज़रमेंट करना है, तो इसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ लंबाई और चौड़ाई की ज़रूरत रहेगी। तो सबसे पहले कैनवास को हमने डबल फोल्ड करा है। लगभग हमें चार इंच की चौड़ाई पर हमारे दोनों कॉलर का मेज़रमेंट हो जाएगा, इससे ज़्यादा आपको नीड नहीं है। Then लंबाई आपकी टोटल जितनी भी उसका हाफ करके उसमें आधा इंच और एक्स्ट्रा लेना है, जो कि सीम अलाउंस के लिए, आई I mean mean, आप जो सिलाई लगाएंगे ना उसके लिए। तो कुर्ती में भी अगर आप ब्लाउज़ में भी लगाते हैं तो आपको ऐसे ही मेज़रमेंट करना है। अब यहाँ पे हम नीचे वाली छोटी कॉलर कट करेंगे, जिसका मार्किंग का हमने लिए 1.2, तो आपको यहाँ पे पूरी 1.2 पे मार्क करना है। तो कुछ इस तरीके से हमने मार्क कर लिया है। इसके बाद इसको स्ट्रेट ले लेंगे। देखिए अगर आप बहुत सारी वीडियोस देखेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इस वीडियो को लेके भी अगर आप कॉलर बनाएंगे तो बहुत ही ईजी वे में बन जाएगी आपकी। अब सिर्फ एक मेज़रमेंट का ध्यान रखना है, यहाँ से हमें आधा इंच ऊपर की तरफ लेना है। सबसे पहले हमने क्या करा, लंबाई चौड़ाई ले ली, 1.2 पे मार्क करा और आधा इंच पे ये मार्क करते हुए यहाँ पे मेज़र कर लिया। अब यहाँ पे हमें एक इंच की मार्किंग देते हुए शेप देना है। देखिए बहुत ही सिंपल से ऊपर से कम लेते हुए नीचे से की तरफ हमने इसको तिरछा लिया है। तो कुछ इस तरीके से हमने नीचे की कॉलर को पूरा ड्रॉ कर लिया है। इसके अलावा हमें और कुछ भी नहीं मार्क करना है। तो ये कुछ इस तरीके से हमारे डाउन साइड की कॉलर बन गई है। अब हमें ऊपर की कॉलर बनानी, तो यहाँ से हमें एक इंच पे मार्क करना है। देखिए एक इंच तो लगभग लेना ही है। इसके बाद हमें यहाँ से तिरछा मिलाना है। अब ये ऑप्शनल है, इसका कोई मेजरमेंट नहीं है, आप तिरछा भी ले सकते हैं, सीधा भी ले सकते हैं या थोड़ा सा कम तिरछा भी ले सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने लंबाई चौड़ाई सब लेके हमारी कॉलर का मेजरमेंट कर दिया है। तो ये ऊपर की कॉलर भी हमारी बन गई। अब सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पर ऊपर की तरफ ये कॉलर हमारी पूरी डन हो गई। ऊपर की तरफ हमें आधा इंच पे मार्क करना है और कुछ इस तरीके का शेप देना है। तो ये हमारी छोटी कॉलर और बड़ी वाली कॉलर दोनों के हमने मार्किंग कर ली है। इनके हम वन बाय वन कटिंग कर लेंगे। बहुत ही सिंपल वे में हमने कटिंग कर लिया है। आप अगर चाहो तो मार्केट वाली जो कॉलर है उसको भी इसी तरीके से बना सकते हो। तो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। तो अब हम इसकी वन बाय वन दोनों की कटिंग कर लेंगे।
और भी लेटेस्ट डिज़ाइन के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। मैं वहाँ पर डेली वीडियोस अपलोड करती हूँ stitching से रिलेटेड। यूट्यूब पे थोड़ा कम ध्यान दे पाती हूँ, बट आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कीजिएगा। और कुछ इस तरीके से हमने ये दोनों कॉलर को कट कर लिया है। अब हम इसे बनाएंगे। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि बहुत ही इजी तरीके से बताया है मैंने इस डिज़ाइनर ब्लाउज़ को बनाना, तो पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो अब हम यहाँ पर कट करना है हमें कॉलर। तो सबसे पहले बड़े वाले पार्ट को कट करेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने कपड़े को डबल फोल्ड करा है। मेरा यहाँ पर कपड़ा जॉइंट में है। अगर आपके पास जॉइंट नहीं हो तो आप अलग-अलग भी ले सकते हैं, जॉइंट होना ज़रूरी नहीं है। सबसे पहले हम इसको कैनवास से चिपकाएंगे। तो हमने एक नॉर्मली पहले इसकी कटिंग कर लेंगे। तो वन बाय वन हम इसको पूरा एडिशनल हम कट कर लेंगे आधा इंच की स्पेस लेते हुए, जो कि हमारी सिलाई में भी चली जाएगी। तो इस तरीके से हमने इसको पूरा कट कर लेना है। उसके बाद हमारा जो एक और पार्ट है उसको भी हम कट कर लेंगे। तो इसको सिलने का तरीका कैसा है, यहाँ से हमें बाहर की तरफ सिलाई लगानी है और इसको इस तरफ लेके आना है। ध्यान रहे नीचे की तरफ हमें कुछ भी सिलाई नहीं लगानी है, उससे हम इसको अल्टर करेंगे। तो ये तीनों पार्ट को हमें स्टिच करना है। उसके पहले हमें एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आपका कोई कपड़ा ऐसा है जो सीधा उल्टा है तो उसको आपको अंदर की तरफ रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब ये जो एक और कॉलर थी उसको भी हमने सिंगल कपड़े पे ऐसे पेपर कैनवास से चिपका लिया है और इसको हम यहाँ पर कट कर लेंगे आधा इंच की गैप लेते हुए। ध्यान रहे मैंने यहाँ पर पेपर कैनवास का ही यूज़ करा है। तो कुछ इस तरीके से हमने दोनों पार्ट के कट कर लिया है और कैनवास पर भी इसको चिपका लिया है। अब मैं आपको इसको stitching करना बताऊंगी। तो ये जो पार्ट है ना मेरा, इसको मैंने स्टिच कर लिया है पूरा और यहाँ पर हल्के हल्के कोने पे कट लगाना है, क्योंकि कट लगाने से आपके क-, क-, I mean collar के कोने बहुत अच्छे से आएंगे। तो ये इस तरीके से हम इसको अल्टर कर लेंगे और अल्टर करने के बाद हम इस पर प्रेस सिलाई कर देंगे और प्रेस सिलाई करने के बाद हमारी कॉलर पूरी डन हो जाएगी। और नीचे से इसको हमें स्टिच नहीं करना है क्योंकि हम वो दूसरी वाली कॉलर को अटैच करेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पर हम
एक और वाली कॉलर को डन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर सिंगल ही है, यहाँ पर कपड़ा हमने डबल नहीं लिया है तो सबसे पहले इसको नीचे से हम फोल्ड करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि नीचे से इसको फोल्ड कर लिया है हमने कंप्लीट और दूसरे वाले पार्ट को भी हमने सेम इसके मेज़रमेंट से ही कट करा है। अब मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको सिर्फ ऊपर वाली कॉलर लगानी है तो ये कॉलर बन चुकी है, आप किसी भी पे चाहे लगा सकते हैं, इसको फोल्ड करके डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर किसी कुर्ती या ब्लाउज़ पे लगानी है तो उल्टी तरफ लगाकर इसको सीधी की तरफ पलट लें, आपकी जेंट्स कॉलर बन जाएगी। अगर आपको सिर्फ ये लगानी है तो आप इसको डायरेक्ट स्टिच करके इसको अल्टर कर लें और इसको ऐसे कुर्ती पे लगा लें तो आपकी ये कॉलर बन जाएगी। तो ये दोनों कॉलर एडिशनल बन जाएगी। अगर आपको हमको यहाँ पर दोनों को जॉइंट पे बनाना है तो अब जॉइंट में बनाना है इसलिए हमने नीचे के दोनों पार्ट को अलग रखा है। तो यहाँ सबसे पहले हम सेंटर मार्क करेंगे जहाँ पर हम कॉलर को अटैच करेंगे और नीचे वाली पार्ट को भी हमने यहाँ सेंटर मार्क करना है और इसको कट कर लिया है। अभी नीचे वाले पार्ट को कुछ भी हमने अल्टर नहीं करा है, सिर्फ नीचे वाले पार्ट को ज़रा सा फोल्ड करा है। तो ये जो तीनों कट लगाए ना, इसको हम तीनों को मिला लेंगे और इस पर सिलाई लगाएंगे। अब मैं आपको बताऊं मैंने रखा कैसे। सबसे पहले कैनवास का कपड़ा रखा है, उसके बाद नीचे कॉलर रखी है और फिर सबसे नीचे एक और वाला कॉलर का कपड़ा रखा है। अब इसको वन बाय वन हम स्टिच कर लेंगे। देखिए यहाँ से शेप प्रॉपर आना चाहिए, तो दोनों तरफ आप ध्यान रखिएगा कि हमारी कुर्ती का जो शेप है ना, कॉलर का सॉरी, वो बिल्कुल प्रॉपर आना चाहिए। तो हमने यहाँ पर वन बाय वन कॉलर की सिलाई लगा ली और इसको हम हल्के हल्के से कट लगा देंगे। कट लगाना बहुत ज़रूरी गोलाई में, जिससे वो फिनिशिंग से आएगी और इसको कुछ इस तरीके से हम अल्टर कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है। इसको जनरली आप कड़क कपड़े में या इनविजिबल कपड़े में बनाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि आपको अस्तर लगाने की नीड नहीं रहेगी, क्योंकि कॉलर में कपड़ा भी बहुत ज़्यादा लगता है। अब इसमें हम प्रेस सिलाई लगा देंगे और इस कॉलर को हमारी पूरी तरीके से जमा देंगे। यहाँ पर हम जो कॉलर लगा रहे हैं वो किसी कुर्ती में या ब्लाउज़ में नहीं लगा रहे हैं, एडिशनल हमारे पहनने के लिए लगा रहे हैं। तो इसको हम अब क्या करेंगे कि अगर हम कुर्ती में लगाते तो सेंटर लेके और उस कुर्ती का भी सेंटर लेके इसको अटैच करते और बैक साइड से लगा के फ्रंट में अल्टर कर देते। तो एक तो ये तरीका हो गया, बट हम यहाँ पर एडिशनल लगा रहे तो इसको हम दोनों साइड से ऐसे फोल्ड कर देंगे और हमारी कॉलर को पूरा डन कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से ये हमारी कॉलर बन जाएगी और बहुत ही फिनिशिंग से आपको इसको फोल्ड करना है, बिल्कुल भी इसमें झोल नहीं आना चाहिए। तो कुछ इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर दिया और आप देख सकते हैं ये कितनी फिनिशिंग से बनी हुई है। और होपफुली आपको इसकी कटिंग और stitching बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। आप दूसरी वीडियोस देखोगे तो आपको सब वीडियोस में अलग-अलग मिलेगा, बट मेरा ये है कि बहुत ज़्यादा मेजरमेंट नहीं लेते हुए ये कॉलर भी बहुत ही अच्छे से बनी हुई है और बहुत ही फिनिशिंग से बनी हुई है। तो आप ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा और यूट्यूब और इंस्टा पे मुझे ज़रूर मैसेज कीजिएगा और अपने पिक्चर शेयर कीजिएगा। तो कुछ इस तरीके से कॉलर डन हो गई। अब मेरे को कॉलर बनानी थी, इसलिए मैंने नेक जो है ना फ्रंट नेक उसे ब्रॉड और थोड़ा सा लेंदी लिया है ताकि मेरे कॉलर का लुक बहुत अच्छे से आए। तो ये फ्रंट और बैक आप अपने अकॉर्डिंग कट कर लीजिए। Then मैंने इसमें गोटे की ये लेस लगा दी है।
यहाँ पर पीछे आप चाहे तो बटन भी लगा सकते हैं, फ्लावर या बो या टेजल्स भी लगा सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने फ्रंट पार्ट को पूरा डन कर लिया है। इसमें हम टक्स और इनकी मार्किंग भी कर लेंगे। नॉर्मल प्रिंसेस टक्स में मैंने बनाया है और आप देख सकते हैं ये नेक पूरा हमारा डन हो गया है। अब मैं आपको इसकी स्लीव्स की कटिंग बताती हूँ। स्लीव्स की जो लंबाई वो 12 इंच ली है और चौड़ाई भी लगभग मेरे पास कपड़ा था तो मैंने 12 इंच की ली है, आप कम भी कर सकते हैं। यहाँ पर मुझे ऊपर इसमें सल लेना है, इसलिए मैंने इसकी चौड़ाई ज़्यादा ली है। यहाँ से मैंने चार इंच का डाउन लेते हुए इसको एक शेप दिया है। अब मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मुझे क्या करना है, गैदर्स लेना है। तो कुछ इस तरीके से गैदर्स लेना है और नीचे से इसको मैं कुछ इस तरीके का शेप दूँगी। तो अगर अगर मुझे नॉर्मल स्लीव्स कट करनी होती तो मैं इस तरीके से सिंपली इसको कट कर लेती, बट यहाँ पर मुझे थोड़ा सा अम्ब्रेला शेप में देना है और ऊपर से पफ लेना है। तो मैं क्या करूँगी, इसको तिरछा शेप देते हुए इसको यहाँ नीचे से भी ऐसा राउंड शेप दूंगी ताकि ये मेरी स्लीव साइड से नीचे नहीं लटके। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है कि यहाँ से थोड़ा सा ऊपर की तरफ शेप देना है, जिससे आपकी कॉलर नीचे से भी बिल्कुल परफेक्टली बैठेगी। तो इस तरीके से हम इसको पूरा अल्टर कर लिया है और नीचे किनारे की लेस लगा दी है। अब सल इस तरफ इधर लेना है और दूसरी तरफ सेंटर से हमें सल उधर तरफ देना है। तो ये सल मैंने रेडी कर लिया है और इसको आप अगर शिफॉन के कपड़े में पहनाए बनाएंगे ना तो आपको बिल्कुल ऐसे ही लगेगा कि हमारा ने अम्ब्रेला स्लीव्स बना रखी है। तो अब मैंने जो बेल्ट लगाया है उसको मैंने फ्रंट पार्ट में अलग से एडिशनल ऐड करा है। यहाँ पे मैंने इसमें कोई कैनवास का यूज़ नहीं करा है। आ, आ, पीछे की तरफ मैंने इसको पाँच इंच लिया है और आगे की तरफ ये सिर्फ एक इंच का है और ऊपर से मैंने इसको तिरछा शेप दिया है। तो कुछ इस तरीके से मेरे ये शेप पूरा डन हो चुका है। इसमें तीन सिलाई लगा दी और एक तरफ से मैंने इसको अल्टर कर लिया है और कुछ इस तरीके से मैं इसको प्रॉपर डन कर लूँगी और इसको अपनी वेस्ट पे अटैच कर लूँगी। बहुत ही इजी वे में मैंने इस ब्लाउज़ को बताया है, पर थोड़ा सा फटाफट बता दिया है। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये पूरा ब्लाउज़ मैंने विथ गोट और टक्स लेके डन कर लिया है और बैक पार्ट भी हमारा पूरा डन हो चुका है। अब यहाँ पे स्लीव्स लगाएंगे तो स्लीव्स का लुक और ये बेल्ट का लुक भी कुछ इस तरीके से आ गया है। यहाँ पर मैंने लुक और बटन लगाकर इसको मैं अटैच कर दूंगी और वियरिंग के बाद इसका लुक कैसा है वो तो आपको पता ही है। और ये स्लीव्स भी हमारी सल के साथ डन हो चुकी है। सल थोड़े बड़े बड़े लीजिएगा ताकि वो परफेक्ट लगे और आप ज़रूर उन स्लीव्स के नीचे का शेप को ज़रूर को ध्यान रखिएगा। तो कुछ इस तरीके से पूरा ब्लाउज़ हमने डन कर लिया है। और गाइज़ आपको और भी लेटेस्ट डिज़ाइन के लिए प्लीज़ आप मुझे यूट्यूब पे ज़रूर फॉलो कीजिए और इंस्टा पे भी फॉलो कीजिएगा। और ये कॉलर आपको कैसी लगी, इसमें कुछ भी दिक्कत हो तो मुझे फिर से डीएम कीजिएगा। And thank you so much guys, keep loving me.